हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? तो भाई क्या आप भी पार्ट टाइम या फुल टाइम जॉब करना चाहते हैं जिसके अंदर आप कमा सकते हैं 20,000 से 35,000 के बीच, और वो भी आप अपने खुद के बॉस होंगे? जी हाँ, आपको नहीं सुननी पड़ेगी किसी की भी बातें। जब आपका मन करे तब ऑनलाइन आइए, जब आपका मन करे तब ऑफलाइन जाइए। काम आपकी इच्छा के अनुसार, कमाई आपकी इच्छा के अनुसार। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं डिलीवरी कंपनी की जिसके अंदर आपके पास होनी चाहिए एक बाइक और एक स्मार्टफोन, और आप कमा सकते हैं अपनी इच्छा के अनुसार। आज हम बात करेंगे ऐसी ही एक कंपनी के बारे में जिसका नाम है borzo। आप इसके अंदर बिल्कुल फ्री में, जी हाँ, कोई भी पैसे आपको देने की आवश्यकता नहीं है, बिल्कुल फ्री में आप इसके अंदर आईडी बना सकते हैं। आईडी बनाने से पहले हम आपको ये बताना चाहते हैं कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह की कई सारी कंपनियों के बारे में हम अपनी वीडियो के अंदर अक्सर जानकारी देते रहते हैं। तो चलिए चालू करते हैं आज की महत्वपूर्ण जानकारी जो कि है borzo के बारे में। सबसे पहले आपको ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। जी हाँ, ऐप डाउनलोड करने के लिए आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर हमने लिंक डाल दिया है, उसके ऊपर सिर्फ एक क्लिक करना पड़ेगा और वो सीधा आपको प्ले स्टोर के ऊपर लेके जाएगा। ऐप डाउनलोड करने के बाद जब आप फील करेंगे तो आपसे मांगा जाएगा एक रेफरल कोड। जी हाँ, रेफरल कोड आपको नीचे यहाँ पर शो हो रहा है, आप इसी रेफरल कोड को डाल सकते हैं। इस रेफरल कोड को डालने से आपको मिलेंगे 300 रुपये। जी हाँ, ये एक ऐसी कंपनी है जिसमें रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको अपनी जेब से पैसे नहीं देने हैं, बल्कि रजिस्ट्रेशन करने के बाद ऑर्डर कंप्लीट करने के, वो भी सिर्फ 5 ऑर्डर, जी हाँ, सिर्फ 5 ऑर्डर कंप्लीट करते के साथ ही कंपनी आपको देगी 300 रुपये। लेकिन याद रखिएगा, ये ऑर्डर आपको 14 दिन के अंदर अंदर कंप्लीट करना है, यानी आईडी एक्टिव होने के तुरंत बाद 14 दिन के अंदर आपको सिर्फ और सिर्फ 5 ऑर्डर तो कंप्लीट करने ही है। पांचवा ऑर्डर कंप्लीट होते के साथ ही आपको कंपनी की तरफ से बोनस के रूप में 300 रुपये प्राप्त होंगे। तो चलिए चलते हैं सीधा आपकी आईडी एक्टिव होने के बाद आपको इस ऐप के अंदर क्या क्या काम करना है, कैसे कैसे काम करना है।
जब आपकी आईडी एक्टिवेट हो जाएगी तो आपको ऐप का इंटरफेस कुछ इस तरीके से नज़र आएगा और नीचे ऑन ऑफ का बटन है, यहाँ से आप ऑनलाइन या ऑफलाइन जा सकते हैं। ऑनलाइन आने के बाद आपको अवेलेबल के अंदर ऑर्डर नज़र आएंगे। याद रखिएगा, सबसे पहला ऑर्डर आपके सबसे नज़दीक में होगा और सबसे नीचे के ऑर्डर आपसे दूर होते हुए चले जाएंगे। ऊपर एक दूसरा ऑप्शन आता है एक्टिव ऑर्डर का, यहाँ पर आपके द्वारा एक्सेप्ट किया गया ऑर्डर नज़र आता है। तीसरा ऑप्शन आपके सामने नज़र आ रहा है कंप्लीटेड ऑर्डर का। जी हाँ, जो ऑर्डर आपने कंप्लीट कर दिए हैं उसकी डिटेल आप यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए किसी ऑर्डर को एक्सेप्ट करते हैं और आपको दिखाते हैं कि ऑर्डर एक्सेप्ट करने के बाद आपको क्या क्या करना पड़ता है। 127 रुपये का ये एक ऑर्डर है, इसके ऊपर हम टैब करते हैं। टैब करते के साथ ही ऑर्डर हमारे सामने खुल के नजर आया था। आप नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो आपको मैप के अंदर भी नजर आएगा कि ऑर्डर कहाँ से पिकअप होना है और कहाँ ड्रॉप होना है। वापस नीचे स्क्रॉल करने पर आपको पूरी डिटेल दोबारा से नजर आती है। पॉइंट 1 पर पिकअप एड्रेस है। थोड़ा और ऊपर स्क्रॉल करते हैं आपको अमाउंट नज़र आती है, कस्टमर से कितनी अमाउंट लेनी है आपको। थोड़ा और ऊपर स्क्रॉल करते हैं आपको ड्रॉप एड्रेस नज़र आता है। थोड़ा और ऊपर स्क्रॉल करते हैं तब आपको नज़र आएगा सो हॉल रूट, यानी कि टोटल कितना किलोमीटर है पिकअप पॉइंट से ड्रॉप पॉइंट, जैसे 10 किलोमीटर है। चलिए बैक करते हैं, हमको किलोमीटर पता चल चुका है। अब आपके सामने आता है टेक ऑर्डर। टेक ऑर्डर पे अगर आप ओके करते हैं तो ये ऑर्डर आपका हो जाएगा, लेकिन उससे पहले ये पूछेगा कि आपको श्योर है आप इस ऑर्डर को लेना चाहते हैं या नहीं, तो आप येस कर दीजिए अगर लेना चाहते हैं, नहीं तो आप नो कर दीजिए। अभी हम नो कर रहे हैं क्योंकि अभी आपको कुछ और भी समझाना है। बाकी उससे पहले आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए। यहाँ पर आप देख रहे हैं 175 रुपये कस्टमर से लेने हैं, यहाँ पर 0.1 पर लेने हैं और 127 रुपये आपको काट के मिलेंगे, बाकी का कंपनी का कमीशन होगा। कई बार 0.2 पर भी ये अमाउंट लिखी हुई हो सकती है, तो आपको 0.2 के कस्टमर से वो अमाउंट लेनी होती है। अब अगर आप इस ऑर्डर को नहीं लेना चाहते हैं और दूसरे ऑर्डर देखना चाहते हैं तो आपको वापस होम पेज पे आना पड़ेगा, ऑर्डर पे आना पड़ेगा और वहाँ पर आपको हमेशा इस ऐप को रिफ्रेश करना पड़ता है। रिफ्रेश करने का मतलब आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, ऑटोमेटिकली रिफ्रेश हो जाएगा और आपको दूसरे ऑर्डर भी नज़र आने चालू हो जाएंगे। नीचे आप ब्लू कलर के अंदर एक बिंदी देख रहे हैं, इसको अगर आप ओके करते हैं तो आपका पूरा इंटरफेस चेंज हो जाएगा। जी हाँ, अब मैप के अनुसार आपको ऑर्डर दिखने चालू हो जाएंगे। आप इस मैप को फैलाकर यानी कि जूम करके अपने नियर बाई के ऑर्डर देख सकते हैं और आपको अपने नियर बाई का कोई ऑर्डर उठाना है तो आप उस ऑर्डर के ऊपर टैप करेंगे। टैप करते के साथ एक नीली बिंदी के साथ पिकअप पॉइंट से ड्रॉप पॉइंट का एक रूट बन के आएगा। अब अगर आप इस ऑर्डर को एक्सेप्ट करना चाहते हैं तो आप ओपन ऑर्डर या टेक ऑर्डर किसी को भी दबा सकते हैं। अगर ओपन ऑर्डर दबाएंगे तो ऑर्डर की पूरी डिटेल पहले की तरह ही पूरी खुल के आ जाएगी कि आपको कहाँ से पिकअप लेना है, कहाँ ड्रॉप करना है। और अगर आप जो है टेक ऑर्डर वाले बटन को दबाते हैं तो आपको कोई डिटेल नहीं खुलेगी, सीधा ऐप आपसे पूछेगा कि आप इस ऑर्डर को लेना चाहते हैं तो हाँ, नहीं तो ना। चलिए अभी हम इसको क्रॉस कर देते हैं इस क्रॉस के निशान से, और आपको अभी बहुत कुछ और सिखाना है वो बता देते हैं। इस मैप वाले ऑप्शन के अंदर भी आप ऐप को रिफ्रेश कर सकते हैं। जी हाँ, इस पॉइंट को आप अगर दबाएंगे तो ऐप ऑटोमेटिकली रिफ्रेश हो जाएगा। अगर कोई ऑर्डर उठ चुका है तो वो गायब हो जाएगा, कोई नया ऑर्डर है तो वो सामने आ जाएगा। अब मैप मोड से वापस नॉर्मल मोड में जाने के लिए भी आप इन तीन लाइनों को छुएंगे तो आप वापस नॉर्मल मोड में आ जाएंगे। चलिए और जानकारी देते हैं आपको इस ऐप के बारे में। चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए अगर नहीं किया है तो। चलिए अब बात करते हैं ऐप के मुख्य पॉइंट की। ऑर्डर के बिल्कुल बगल में आपको स्लॉट नजर आ रहा होगा। स्लॉट का मतलब होता है borzo के अंदर फिक्स जॉब, यानी फुल टाइम की जॉब, जिसके अंदर आपको एक ही पॉइंट से 10-12 ऑर्डर मिल जाते हैं। आप उनको डिलीवर करो और डिलीवर करने के बाद वापसी में जहां से आपने ऑर्डर उठाया वहीं पर आके टोटल हिसाब किताब दो, और हिसाब किताब देने के बाद आपका काम हो जाता है उस दिन का ख़त्म। इसके बाद आता है आपका थर्ड पॉइंट जो है प्रोफाइल का। जी हाँ, प्रोफाइल को ओके करेंगे तो आपका नाम, आपका फ़ोटो नज़र आएगा। इसके नीचे आपको नज़र आता है सेल्फी, जहाँ पर आप डेली सेल्फी दे सकते हैं। इसके जस्ट बगल में आपको नज़र आता है बोनस एंड रेफरल का। जी हाँ, अगर आप किसी को रेफरल करते हैं तो उसकी अमाउंट या बोनस की अमाउंट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। इसके साथ ही आईडी कार्ड, वॉलेट और स्टेटस भी आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद आप नीचे अगर देखेंगे तो यहाँ पर आपको ऑर्डर के बारे में, आपने कितने ऑर्डर उठाए हैं, कितने ऑन टाइम डिलीवरी करे हैं, कितने लेट करे हैं, इनके बारे में भी जानकारी मिलेगी। ऊपर के जितने पॉइंट्स हैं ना, उन सब के ऊपर एक अलग वीडियो हमने बना रखी है, आप उसको ज़रूर देखिएगा, आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। लेकिन अब बात करते हैं हम सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट की, सपोर्ट की। जी हाँ, सहायता की। आपको अगर ऑर्डर के दौरान किसी भी समस्या में आप पड़े हुए हैं और आपको सहायता चाहिए तो आप सर्च के बटन को दबाकर यहाँ पर टाइप कर सकते हैं कि आपको क्या प्रॉब्लम है, उसी हिसाब से आपको सहायता मिल जाएगी कस्टमर केयर की तरफ से। जी हाँ, यहाँ चैट के द्वारा सहायता मिलती है। आप हेल्प का बटन दबा के भी पूरे चैट को खोल सकते हैं। चैट के अंदर आर्टिकल है 44, इनको आप दबाएंगे तो आपको आपकी परेशानियों से संबंधित आर्टिकल नज़र आ जाएंगे। इसके बाद भी अगर आप कस्टमर केयर से चैट करना चाहते हैं तो इसके बारे में एक हमने अलग से वीडियो बना रखी है, आप उसको ज़रूर देख लीजिएगा, आपको इसके बारे में पूरी जानकारी मिल जाएगी। अब बात करते हैं हम लास्ट पॉइंट की। जी हाँ, लास्ट पॉइंट है, ये है आईडी ऑन या ऑफ। इस पॉइंट का आप इस्तेमाल कर सकते हैं जब आप ऑनलाइन आना चाहते हैं या ऑफलाइन जाना चाहते हैं। जैसे ही आप इसको इधर की तरफ करेंगे आप ऑफलाइन हो जाएंगे, इधर की तरफ करेंगे आप ऑनलाइन हो जाएंगे और आपको ऑर्डर दिखने चालू हो जाएंगे। लेकिन अभी भी इस ऐप के बारे में इतनी जानकारी है कि शायद एक वीडियो के अंदर हम नहीं दे पाएंगे, इसलिए हम कई सारी और वीडियो बना चुके हैं। आप हमारे चैनल पर जाके उन सब वीडियो को देख के इस ऐप के बारे में अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। अब बात करते हैं सबसे महत्वपूर्ण विषय पे। मान लीजिए कोई बहुत मोटी अमाउंट का ऑर्डर आपको नजर आ रहा है, आप इसको टैप करते हैं उठाने के लिए, लेकिन आपके सामने एक एरर का मैसेज आ जाता है। इसका मतलब ये होता है या तो कस्टमर ने ऑर्डर को कैंसिल कर दिया है या फिर आपसे भी तेज कोई दूसरे राइडर ने इस ऑर्डर को एक्सेप्ट कर लिया है। तो इस सिचुएशन में सिर्फ ओके करिए और वापस आप मेन स्क्रीन पर लौट आएंगे। लौट आने के बाद आपको एक और जानकारी देते जाते हैं वीडियो के एंड में। मान लीजिए आपने बहुत सारे ऑर्डर देख लिए जो आपके नियर बाई के, लेकिन आप चाहते हैं कि इनको बार बार ना देखना पड़े क्योंकि आप इनको उठाना नहीं चाहते, तो आप इनके ऊपर टैप यानी उंगली दबा के रखिए। जैसे ही आप उंगली दबा के रखेंगे ये नीले रंग का एक पॉइंट आपको नज़र आ जाएगा। इसके बाद ये बॉक्स सभी में बना हुआ आएगा, आपको टिक करना है, हर बॉक्स को आपको टिक करना होगा और नीले रंग का राइट का निशान इसमें लग जाएगा। ये सारे निशान लगाने के बाद आप ऊपर की तरफ देखेंगे तो यहाँ पर आपको जो है हिडन का एक ऑप्शन नज़र आता है। हिडन के ऑप्शन को जैसे ही आप दबाएंगे, जितने भी ऑर्डर के ऊपर आपने टैप किया है, ब्लू कलर किया है, वो सब ऑर्डर गायब हो जाएंगे। अब आपको बिल्कुल नए ऑर्डर जो प्लेस होंगे borzo के ऐप के ऊपर, केवल वही ऑर्डर नज़र आने चालू होंगे। पुराने सारे ऑर्डर आपकी स्क्रीन से, आपके ऐप से, दोनों ही सिस्टम में, मैप वाले सिस्टम में या फिर नॉर्मल आईडी वाले सिस्टम में अब गायब हो चुके हैं। आपको जो भी ऑर्डर नज़र आएगा वो बिल्कुल फ्रेश, बिल्कुल नया, जस्ट अभी अभी प्लेस किया हुआ ऑर्डर नज़र आएगा। जैसे ये जस्ट अभी अभी किसी कस्टमर ने ऑर्डर को प्लेस किया है और आप इसको अब चाहें तो उठा सकते हैं या फिर आप इसको भी वैसे ही बटन दबाकर ब्लू करके और हिडन करके वापस गायब कर सकते हैं। लेकिन हम अभी भी आपको कह रहे हैं कि सिर्फ इस एक वीडियो से आप borzo के ऐप को सही तरीके से नहीं समझ सकते हैं। इसके लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा और हमारी दूसरी वीडियो और नई आने वाली वीडियो को भी देखना पड़ेगा। इसलिए मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो के अंदर, फिर किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।